नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सोहन, छिंदवाड़ा मध्य प्रदेश से, और आप देख रहे हैं Patwa Gardening. स्वागत है आपका मेरे चैनल पर। दोस्तों, आज मैं बात करूंगा adenium पर। Adenium पे बात करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूं कि अगर मेरा वीडियो पसंद आता है या कोई बात आपको अच्छी लगती है तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिए और शेयर भी करते रहिए। अगर आप पहली बार वीडियो देख रहे हैं या फिर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही बेल आइकन को भी दबा दें ताकि आपको मैं जो भी वीडियो बनाऊं उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाए। तो इस समय पूरे देश में लगभग सभी जगह बारिश हो रही है और कहीं कम तो कहीं ज़्यादा। मेरे यहाँ भी इसी तरह से हो रहा है। लगातार अभी आठ दिनों से बारिश रुक रुक करके होती है, कभी कम हो जाती है, कभी ज़्यादा हो जाती है, लेकिन रेगुलर पानी गिर ही रहा है। और इस बारिश के पानी का फ़ायदा ये हो रहा है कि देखिए इसमें से कलियां भी निकलने लगी हैं। ये देखिए, ये वाइट वाला है ये, और बहुत ही अच्छा फ्लावर होता है, ये रोज़ी फ्लावर है। ये सभी पौधे मेरे ऐसे खुले में ही रखे हैं, लेकिन ऊपर थोड़ा सा सेमी शेडी एरिया है, क्योंकि जहाँ पर ये रखा है उस जगह में ऊपर छत में अगर सीधा पानी गिरता है तो इनमें पानी नहीं लगेगा, लेकिन अगर तेज़ पानी आता है और बारिश तिरछी होती है तो इनमें पानी आएगा। तो ये इस तरह से ये मैं पौधों को बचाता हूँ। और मेरे पौधों की जो गमले की मिट्टी है बिल्कुल वेल ड्रेन है और इसमें पानी बिल्कुल भी नहीं रुकता है। अगर इस तरह की मिट्टी रहेगी तो ये बारिश में भी रखे रहेंगे तो कोई दिक्कत नहीं होगी। तो अधिकतर लोग यूट्यूब पर वीडियो देख देख करके सीखते हैं इसे लगाना, ग्रो करना। और इस समय दोस्तों काफ़ी लोग कंफ्यूज भी हो रहे हैं, क्योंकि वीडियो में कई जगह बताया जा रहा है कि इन्हें बारिश में नहीं रखना चाहिए, बारिश से बचाना चाहिए, और कई जगह ऐसा बताया जा रहा है कि इन्हें खुले में रखिए, कोई दिक्कत नहीं होगी। पर दोस्तों मैंने जो अनुभव किया है वही मैं आपको बताऊंगा। आप इन्हें बारिश में भी रख सकते हैं और शेडी एरिया में भी रख सकते हैं, लेकिन इन्हें पानी भी ज़रूरी है, इन्हें बारिश का पानी भी ज़रूरी है और धूप भी ज़रूरी है। तो इस तरह से ऐसा आप इनको रखें कि धूप भी मिले और पानी भी मिलता रहे, लेकिन ओवर वाटरिंग बिल्कुल ना हो। और अगर आपकी मिट्टी जो है वेल ड्रेन है, बिल्कुल उसमें पानी नहीं रुकता है, तो इसको बारिश में रखने में कोई आपत्ति नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है। बारिश के पानी से इसका तना, इसका कोडेक्स अच्छा मोटा होता है और इसमें ग्रोथ अच्छी आती है। इसलिए इस समय ग्रोथ का समय है और जितना इसको बारिश का पानी में आप रखे रहेंगे तो इसका तना अच्छा मोटा होगा और इसकी ग्रोथ बहुत ही अच्छी आएगी और जल्दी ही इसमें फ्लावरिंग भी होगी। और लगातार बारिश तेज़ हो रही है तब उस समय हमें सोचना पड़ेगा और इन्हें शेडी एरिया में रख सकते। और आप देख सकते हैं मैंने इनको तिरछा रखा है थोड़ा, क्योंकि पानी इसमें रुकता नहीं है। अगर रुके ज़्यादा भी अगर पानी हो रहा है तो ये साइड से निकल जाएगा। कुछ वीडियोज़ ऐसे आ रहे हैं जो कहते हैं कि इस समय बिल्कुल कट नहीं लगाना है, लेकिन कुछ वीडियो ऐसे भी आ रहे हैं जो हमें ग्राफ्टिंग करके बता रहे हैं और इसको काट करके दिखा रहे हैं। काफ़ी लोग कंफ्यूज होते हैं कि क्या करें, कट करें या ना करें, या इस समय हम इनको ग्राफ्टिंग करना चाहिए नहीं करना चाहिए, ये थोड़ा कंफ्यूजन वाली स्थिति बन जाती है। मैं भी वीडियोस देख देख करके ही सीखा हूँ, मैं तो कभी adenium का नाम भी नहीं सुना था, और जब देखा और इस पौधे को लाया तो मुझे बहुत ही अच्छा लगा और मेरा अनुभव बहुत ही अच्छा रहा। मैंने इसे कटिंग से भी ग्रो किया है और बीज भी इसके लगाए हैं जो सभी अच्छे चल रहे हैं। जहाँ तक कि बीज से लगाने में हमें कोडेक्स अच्छा मोटा मिलता है और उसका ग्रो करने में थोड़ा सा दिक्कत होती है, बहुत मुश्किल से ग्रो होते हैं। पर दोस्तों आप डरिए नहीं, कोई भी काम आप करिए जो आपको ऐसा लगता है कि इसमें हमको ऐसा करने से हमें सही होगा तो वही कीजिए। वीडियो देख करके आप उसके ऊपर ना जाइए, अपने खुद के अनुभव जो होंगे वही सही होंगे। पिछले साल की बारिश में भी ये प्लांट यहीं रखे थे और उस समय दो प्लांट मेरे ख़राब हो गए थे, डैमेज हो गए थे। इस समय मैंने देखिए कुछ ऑनलाइन जो पौधे बुलाए थे उनको इस तरह से रिपोर्ट करके ये मैंने खुले में रखा हुआ है, लेकिन जैसे बारिश ज़्यादा होती होने लगती है तो मैंने सीढ़ी एरिया में रख देता हूँ जहाँ के पानी बिल्कुल भी नहीं आता है। बारिश आती है तो एक दो दिन हम इसको ऐसे ही रखे रहने देते हैं यहाँ पर बाहर और फिर सीढ़ी एरिया में रख देते हैं। और इस सारे पौधे अभी अच्छे चल रहे हैं, कोई भी रूट रॉट नहीं हुआ है। मैं इन्हें देखते रहता हूँ दबा दबा के। अभी ये तीन इंच चार इंच के पॉट में लगे हुए हैं और विंटर के बाद मैं इनको रिपोर्ट कर दूंगा और उनको बड़ा पॉट दे दूंगा। ये पौधे जैसे आए थे वैसे ही मैंने लगा दिए हैं, इनको किसी तरह से मैंने डिस्टर्ब नहीं किया है, कोई काट छांट नहीं की है। कुछ वीडियोस में बताया जाता है कि ये खाद डालो वो खाद डालो तो आपके पौधे में फूल अच्छे आएंगे, और कई वीडियो में ऐसा दिखाया जा रहा है कि ये, ये इस समय कोई भी खाद नहीं देना चाहिए और पानी से ही अच्छा इनमें फ्लावरिंग होगी। तो यहाँ पर भी भ्रम की स्थिति उत्पन्न हो जाती है। पर दोस्तों एक बात सभी में कॉमन है, ये फंगिसाइड सभी लोग बताते हैं कि फंगिसाइड डालना चाहिए और ये दस पंद्रह दिन के अंतर में इसे डालते ही रहना चाहिए, जैसा मैं ये डाल रहा हूँ। तो ये तो आपको ज़रूर ही करते रहना चाहिए। रही बात फर्टिलाइज़र की, तो मेरा अनुभव ये है कि अगर आपके पौधे में फ्लावरिंग नहीं हो रही है, कलियां बिल्कुल नहीं आ रही हैं, तो आप थोड़ा सा फर्टिलाइज़र इसमें डाल सकते हैं, पोटाश डाल सकते हैं या फिर बोन मील डाल सकते हैं। उन्नीस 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 का भी प्रयोग आप कर सकते हैं, पर इन चीज़ों का प्रयोग आप बहुत ही कम मात्रा में करें। अगर अधिक मात्रा में इनका उपयोग हो गया तो इनका नुकसान भी उठाना पड़ सकता है। इनमें डीएपी का भी उपयोग कर सकते हैं, पर दो चार दाने से ज़्यादा नहीं डालना चाहिए, क्योंकि पॉट बहुत छोटे रहते हैं इनके और ज़्यादा स्पेस भी नहीं रहता है, इसलिए इनको अगर ज़्यादा डाल देंगे तो पौधा आपका ख़राब हो सकता है, बर्न हो सकता है। पर नीम खली और सरसों की खली इसमें भूल कर भी न डालें, क्योंकि इसमें फंगस होने की बहुत ही अधिक संभावना रहती है। तो दोस्तों ये देखिए, मैंने कुछ बीज भी ग्रो किए हैं adenium के, जो लगभग दो महीने के हो चुके हैं और ये लगभग दो से ढाई इंच के, तीन इंच के लगभग हो चुके हैं। और मैंने इनको सबको लगभग तीन इंच के जो कप होता है उसमें लगाया हुआ हूँ और इनकी ग्रोथ बहुत अच्छी है। और ये सभी देसी वाले हैं और सिंगल पैटर्न के हैं।
पिंक कलर है इसका और बहुत ही जल्दी बहुत ही अच्छी ग्रोथ पकड़ लिए हैं। और ये देखिए, ये जो कुछ है ये भी दोनों एक साथ ही लगाए हुए थे, लेकिन इसकी ग्रोथ बहुत ही कम है। और ये सारे पौधे, ये भी एक ग्रोथ हो रही है धीरे धीरे, और मैंने इसको बाद में रिपोर्ट किया इसमें क्योंकि ग्रोथ नहीं आई थी। और ये देखिए, ये भी सारे अभी अच्छे ग्रोथ इनमें पकड़ लिया है। और कुछ मैंने ऐसे रोज़ी वैरायटी के भी लगाए हैं जिनकी ग्रोथ बहुत ही स्लो चल रही है। ये लगभग तीन महीने के हो चुके हैं और इनकी देखिए बहुत साइज भी बहुत छोटा है और ये काफ़ी इसमें से ख़राब भी हो रहे हैं, मर भी रहे हैं। और कुछ ने तो बहुत ही अच्छी ग्रोथ पकड़ ली है, जैसे ये डिस्पोजल में लगे हुए हैं, लेकिन ये साइज़ इनका बहुत अच्छा आ गया है, लगभग ढाई इंच के लगभग इनका साइज़ है। हो सकता है मुझसे कुछ गलती हो रही हो इसमें, या तो पानी देने में लेट होता होगा, या फिर इन्हें धूप कम मिल रही होगी, या फिर इसमें पानी ज़्यादा हो जाता होगा। कई कारण हो सकते हैं इनके ग्रोथ ना पकड़ने के। adenium को बीज से कैसे ग्रो किया जाता है, इसकी मिट्टी कैसे तैयार की जाती है और इसका फर्टिलाइज़र हमें कब कब और कैसे देना चाहिए, इसके वीडियो मैंने पहले भी बनाए हुए हैं, उसका मैं लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप उनको देख सकते हैं और अपने अनुभव मुझे भी शेयर कर सकते हैं। अगर आप adenium लगाना चाहते हैं तो थोड़ी रिस्क तो उठानी ही पड़ेगी और अपने अनुभव से ही आप सीख पाएंगे। तो यहाँ तक वीडियो देखा है तो एक लाइक तो कर ही दीजिए और दोस्तों को भी शेयर कीजिए। अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि आपको नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाए। मिलते हैं अगले वीडियो में। नमस्कार, जय हिंद।